तो सीताराम भाई सारे ने। तो गाइस पिछला मुकाबला तो आप सभी ने देखा ही होगा। मैंने पिछले मुकाबले में हर एक खिलाड़ी के बारे में कैसा खेलेगा ये डिटेल में बता दिया था और वह खिलाड़ी भी वैसा ही खेला था जैसा कि मैंने बताया था। तो गाइस पिछले मुकाबले में मैंने आप सभी को बताया था कि इस मुकाबले में जॉनी ब्रेस्टो अच्छा खेलेंगी और जॉनी ब्रेस्टो ने फिफ्टी लगा दी थी बिल्कुल ही आसानी से। और भी मैंने बताया था पाकिस्तान की तरफ से कि हारिस रूफ का बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन रहेगा और हारिस रूफ ने चार विकेट लिए थे। तो गाइस आप सोच रहे होंगे उन्होंने तो तीन लिए थे, लेकिन चार लिए थे गाइस असल में उन्होंने विकेट तीन तो गाइस सीधे विकेट लिए थे और एक रन आउट का भी विकेट लिया था।
मार साले का खोपड़ी।
और गाइस मैंने मोइन अली का कहा था कि मध्य से कम का प्रदर्शन रहेगा, वो आठ रन पे ही आउट हो गए। और गाइस मैंने उस वीडियो में फखर जमान का भी कहा था कि इन इस खिलाड़ी का भी मध्य से कम का प्रदर्शन रहेगा और वो एक ही रन पे आउट हो गए। तो गाइस कल के दिन थे दो मैच और दोनों में से मैंने एक पहली मैच की टीम मैंने फ्री में दे दी थी टेलीग्राम पर।
मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तू तो राम निकला रे, देव मानुस निकला।
तो गाइस आप सभी को मेरे ऊपर यकीन हो ही गया होगा, लेकिन जिस जिसको नहीं हुआ वो एक बार जाके मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा दिया है, एक बार जाके चेक कर ले और फिर इस वीडियो को देख ले, क्योंकि आपको पूरा ट्रस्ट हो जाएगा। और आपको ज़्यादा जानकारी के लिए टेलीग्राम पर तो जुड़े ही जुड़े, लेकिन आप इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करो, वहाँ पर भी थोड़ी बहुत ही जानकारी प्रोवाइड कराई जाती है। तो चलो अब हम बात कर लेते हैं इस मुकाबले के बारे में जो कि है India vs Netherlands के बीच। तो गाइज सबसे पहले नाम आता है इंडिया की तरफ से इंडिया के ही बॉलर का, जिसका इस मुकाबले में शानदार प्रदर्शन रहेगा राशियों के अनुसार। उसका नाम है गाइज मोहम्मद शमी। जी हाँ गाइज, मोहम्मद शमी का इस मुकाबले में इंडिया की तरफ से बॉलिंग में बहुत ही लाजवाब और बढ़िया प्रदर्शन रहेगा राशियों और ग्रहों के अनुसार। और अगले नंबर पर नाम आता है इंडिया के एक और खिलाड़ी जिसका नाम है गाइज शुभमन गिल। शुभमन गिल का भी इस मुकाबले में शानदार प्रदर्शन रहेगा राशियों और ग्रहों के अनुसार और बहुत अच्छा प्रदर्शन करके देंगे अपनी टीम के लिए, अच्छे खासे रन बनाएंगे शुभमन गिल इस मुकाबले में। और शुभमन गिल के साथ साथ जो कि इंडिया के कप्तान है रोहित शर्मा, रोहित शर्मा का भी इस मुकाबले में बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन रहेगा, शानदार प्रदर्शन रहेगा राशियों और ग्रहों के अनुसार। तो गाइस अगले नंबर पर नाम आता है इंडिया के ऑल राउंडर का, उसका नाम है गाइस रविंद्र जडेजा। रविंद्र जडेजा का भी इस मुकाबले में बहुत ही शानदार और बढ़िया प्रदर्शन रहना है। जैसे कि मैंने इन खिलाड़ियों के सभी के सभी की राशियों और आंकड़े चेक किए थे, इनके बहुत ही तगड़े और अच्छे खासे बने हुए हैं रविंद्र जडेजा के भी। और अगले नंबर पर नाम आता है गाइज सुरेश अय्यर का, लेकिन सुरेश अय्यर का गाइज मुझे थोड़ा सा डाउट है बिल्कुल, लेकिन सुरेश अय्यर का भी बहुत ही तगड़ा प्रदर्शन रहेगा, ज़्यादातर तो ऐसा ही लग रहा है। जैसा कि आप सब गाइस जानते हो, एक एक टीम है जो कि इंडिया पहले नंबर पर है और दूसरी टीम है NETHERLANDS जो कि दसवें नंबर पर है, इसलिए ये मुकाबला बहुत ही रोमांचक होने वाला है। तो गाइस अब हम बात कर लेते हैं इंडिया के हर एक खिलाड़ी को मैं कवर करके चलूँगा और हर एक खिलाड़ी के बारे में राशियों मैंने लगभग देख ली है इंडिया की, तो इसलिए मैं आपको हर एक खिलाड़ी के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन दूंगा इस वीडियो में। तो गाइस अगले नंबर पर नाम आता है, आप पूछना चाहोगे कि विराट कोहली का इस मुकाबले में कैसा प्रदर्शन रहेगा।
तो गाइस विराट कोहली का इस मुकाबले में आप ये मान सकते हो कि बढ़िया ही प्रदर्शन रहेगा राशियों और ग्रहों के अनुसार। लेकिन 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 ज़्यादातर तो गाइस उनके राशियों और आंकड़ों के ग्रहों के अनुसार बीच का ही प्रदर्शन नज़र आ रहा है। तो गाइज इसका यह मतलब है कि विराट कोहली का इस मुकाबले में मध्य प्रदर्शन रहेगा, यानी कि वो बीच के रन बनाएंगे अच्छे खासे। अगर मैं सीधे शब्दों में कहूँ तो वो इस मुकाबले में फिफ्टी फिफ्टी के आसपास ही रन बनाएंगे, फिफ्टी से ज़्यादा भी बना सकते हैं इस मुकाबले में रन। लगभग ऐसा लग रहा है क्योंकि वे फिफ्टीवां शतक भी पूरा करने की कोशिश करेंगे इस मुकाबले में, पचासवां शतक। और गाइस उनके आंकड़े भी लगभग बीच का साथ दे रहे हैं उनका इस मुकाबले में राशियों और ग्रहों। इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि विराट कोहली का भी अच्छा ही प्रदर्शन रहेगा लगभग इस मुकाबले में, राशियों के अनुसार अच्छा प्रदर्शन ही रहेगा विराट कोहली का। और अगले नंबर पर बात कर लेते हैं हम। तो गाइस अगले नंबर पर नाम आता है ये एक और खिलाड़ी हैं इंडिया के जिनका नाम है रविचंद्रन अश्विन। इस खिलाड़ी का भी इस मुकाबले में बढ़िया और शानदार प्रदर्शन रहेगा। तो गाइस मैं इस मुकाबले की एक आपको बहुत ही खतरनाक बात बताने वाला हूं। आपने पिछले मैंने अब देखा होगा, आपने मैंने पिछले दस ही सेकंड में मैंने रविचंद्र के बारे में बता दिया, रविचंद्र अश्विन इसका मतलब अच्छा खेलेंगे। इसलिए मैं आपको कह रहा हूं एक भी आप सेकंड मिस मत करना, क्योंकि हर एक सेकंड में आपको मैं बहुत ही जानकारी दे रहा हूँ। तो चलो गाइस अब हम बात कर लेते हैं अगले नंबर के खिलाड़ियों के बारे में। अगले नंबर पर नाम आता है गाइस सूर्य कुमार यादव का। तो सूर्य कुमार यादव का इस मुकाबले में बीच का प्रदर्शन रहेगा, यानी कि मध्य प्रदर्शन करके देंगे सूर्य कुमार यादव इस मुकाबले में। सूर्य कुमार यादव के बाद अगले नंबर पर नाम आता है गाइस, अगले नंबर पर है गाइस मोहम्मद सिराज। मोहम्मद सिराज का भी गाइस मध्य प्रदर्शन रहेगा, यानी कि बीच का प्रदर्शन रहेगा। तो गाइस अब मैं उन खिलाड़ियों के बारे में बात कर लेता हूं जिनका इस मुकाबले में मध्य से कम का प्रदर्शन रहेगा। वो खिलाड़ी हैं गाइस इंडिया की तरफ से के एल राहुल। के एल राहुल के आंकड़े गाइस थोड़े से ऐसे ही नजर आ रहे हैं कि इनका मध्य से कम का प्रदर्शन रहेगा इस मुकाबले में। के एल राहुल के साथ साथ गाइस अगले नंबर पर नाम आता है एक और खिलाड़ी हैं वो जिसका नाम है गाइस जसप्रीत बुमराह। जसप्रीत बुमराह के भी इस मुकाबले में मध्य से कम के आंकड़े बने हुए हैं। तो जैसा कि गाइज मैंने इन दोनों के दोनों खिलाड़ियों के बारे में आपको बताया कि इनका मध्य से कम का प्रदर्शन रहेगा, लेकिन ये बीच के रन भी बना सकते हैं, मध्य प्रदर्शन भी कर सकते हैं इस मुकाबले में। तो इनका बीच के ही आसपास ही प्रदर्शन रहेगा दोनों खिलाड़ियों का, जसप्रीत बुमराह और के एल राहुल का। तो चलो भाई जब हम बात कर लेते हैं दूसरी टीम के बारे में, यानी कि नीदरलैंड के बारे में। तो नीदरलैंड की तरफ से सबसे पहले बात करेंगे हम इनके बैट्समैनों के बारे में ही। तो गाइज इस मुकाबले में नीदरलैंड की तरफ से विकर विकर we Vikramjit Singh का इस मुकाबले में बढ़िया प्रदर्शन आपको देखने को मिलेगा। और विक्रमजीत के साथ साथ अगले नंबर पर नाम आता है इनके एक ऑलराउंडर हैं L van Beek. L van Wick Beek के भी इस मुकाबले में तकड़े आंकड़े बने हुए हैं राशियों और ग्रहों के अनुसार। और अगले नंबर पर नाम आता है गाइज, मैं जल्दी जल्दी में बता रहा हूँ, बी डी ली।
बी डी ली बिडली, इस खिलाड़ी के भी गाइस बी डी लीडी, इस खिलाड़ी के भी गाइस इस मुकाबले में बच अच्छे खासे आंकड़े बने हुए हैं, तकड़े आंकड़े बने हुए हैं। तो गाइस मैं आपको फिर से एक बार बता दूं कि आप टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाना, क्योंकि वहां पर बहुत ही तकड़ी अच्छी खासी जानकारी प्रोवाइड कराई जाएगी। और इसी के साथ साथ गाइस जब हम बात कर लेते हैं इंडिया के बचे कुछ खिलाड़ियों के बारे में, तो गाइस कुलदीप यादव, कुलदीप यादव के इस मुकाबले में मध्य प्रदर्शन रहेगा, यानी कि बीच का प्रदर्शन रहेगा। अगर इस मुकाबले में ईशान किशन खेले तो ईशान किशन का भी मध्य प्रदर्शन रहेगा, बीच का प्रदर्शन रहेगा। तो चलो गाइस अब मैं बात कर लेता हूं शार्दुल ठाकुर के बारे में। तो शार्दुल ठाकुर का इस मुकाबले में अगर वो खेले तो इस खिलाड़ी का अच्छा प्रदर्शन रहेगा, यानी मध्य से ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन रहेगा, मध्य से ज़्यादा का प्रदर्शन करके देंगे शार्दुल ठाकुर इस मुकाबले में। बढ़िया आंकड़े बने हुए हैं शार्दुल ठाकुर के भी इस मुकाबले में। तो गाइस नीदरलैंड के मेरे पास गिने चुने खिलाड़ियों के ही आंकड़े थे राशियों के। खिलाड़ी जो कि इनके कप्तान है एस एडवर्ड्स, इस खिलाड़ी का भी गाइस ऐसा लग रहा है कि बढ़िया और शानदार प्रदर्शन रहेगा। तो गाइस मेरे पास इतने ही आंकड़े थे इन खिलाड़ियों के। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।